अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ तुलबा।
बच्चों, यहाँ पर है सांगली ज़िले का नक्शा। तो हम सांगली ज़िले के नक्शे के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। सफ़ा नंबर 25 पर यहाँ पर कुछ सवालात दिए गए हैं, इनके जवाबात हमें इस नक्शे की मदद से हासिल करना है। तो चलिए, पहला सवाल है, अपने तालुके में अपने गांव का नाम लिखो। अब हमारा तालुका कहाँ है? हमारा तालुका ये है मिरज। हमारे तालुके में हमारे गांव का नाम लिखना है, तो आपको यहाँ पर अपने गांव का नाम लिखना है जहाँ पर आप रहते हो। बच्चों, अब हम दूसरा सवाल देखते हैं। दूसरा सवाल है, अपने ज़िले के सदर मकाम के नाम के गिर्द दायरा बनाओ। तो हमें अपना सदर मुकाम, ज़िले का जो सदर मकाम है उसके नाम के गिर्द में हमें दायरा बनाना है। तो चलिए अब हम दायरा बनाते हैं। यहाँ पर अपना ज़िला है सांगली ज़िला। सांगली ज़िले के सदर मकाम के नाम के गिर्द बनाना है हमें। तो यहाँ पर सांगली के गिर्द हमें दायरा बनाना है। इस तरह से आपको गोल दायरा बनाना है और ये काम अपनी दरसी किताब में ही मुकम्मल करना है। अपनी किताबों में ही ये काम कंप्लीट करना है, किताबों में ही करना है। किताब में जो नक्शा दिया गया है उस पर ही ये अमली काम हमें करना है। इसके लिए आप पेंसिल का इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चों, अब हम देखते हैं तीसरा सवाल। तीसरा सवाल है, अपने तालुके की सरहद से लगे हुए तालुकों के नाम के गिर्द चौकोन बनाओ। तो बच्चों, हमारा तालुका कौन है? कौन सा है हमारा तालुका? हमारा तालुका है मिरज। हमारा तालुका है मिरज। तो मिरज तालुके की सरहद से लगे हुए तालुके। अब हम मिरज तालुके की पहले सरहद देखेंगे। मिरज तालुके की सरहद है ये। मिरज तालुके की सरहद है ये। इस सरहद से लगे हुए, इस सरहद से लगे हुए तालुकों के नाम हमें, तालुकों के नाम जो होते हैं वहाँ पर हमें चौकोन बनाना है। तो सबसे पहले हम चौकोन बनाएंगे कौटे मंकाड़। इसके बाद है तासगांव।
इसके बाद है पलूस और इसके बाद है इस्लामपुर। तो ये हमारी मिरज के सरहद से लगे हुए तालुकों तालुके हैं, तालुकों के नाम हैं। तो इस तरह से बच्चों आपको पेंसिल की मदद से अपनी दरसी किताब में ही, अपनी किताबों में ही अमली काम करना है।